Welcome, my dear students. I am Prakriti Kapoor and I welcome you on this channel We Assist You Kapoor. आज हम class 8th new learning to communicate के चैप्टर 7 की बात करने वाले हैं, जिसका नाम है Witches Loaves. इसके पहले के 6 चैप्टर्स हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। अगर आपने अभी तक उन वीडियोस को नहीं देखा है तो वो सब मेरे चैनल पर ही हैं। मैं प्लेलिस्ट उसकी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। चलिए शुरू करते हैं। Witches Loaves. अब इस बात का बहुत इंपॉर्टेंट मतलब है, जब हम इस स्टोरी को पढ़ेंगे तो हम इस बात को समझ पाएंगे। स्टोरी को एक्सप्लेन करने का तरीका मेरा यही होगा कि मैं आपको डिफ़िकल्ट वर्ड्स की मीनिंग बताऊंगी और साथ में हिंदी एक्सप्लेनेशन भी दूंगी। चलिए शुरू करते हैं। We sometime come across a person who we think is in desperate need of attention and care. कभी-कभी हमारे सामने ऐसे लोग आते हैं जिनको देख के हमें लगता है, हम सोचते हैं कि इनको जो है बहुत ज़्यादा ज़रूरत है अटेंशन की और केयर की। So in good faith we offer help without checking if the person really need, needs it. तो ऐसा होता है कि हम क्या करते हैं कंसर्न में कि चलो यार बेचारा बहुत गरीब है या इसको बहुत ज़रूरत है, तो हम उसकी हेल्प कर देते हैं बिना ये जाने कि उसको सच में हमारे हेल्प की ज़रूरत थी या नहीं थी। तो ऐसी ही एक स्टोरी है ये Witches Loaves, तो उसको पढ़ते हैं और समझते हैं। Miss Martha Meacham kept the little bakery in the corner. तो इनका नाम है मिस मार्था मेचम। इन्हों, इनकी एक छोटी सी बेकरी है ऑन द कॉर्नर, जो कि एक कॉर्नर में कहीं पर है। The one where you go up 3 steps and bell tingles when you open the door. और ये जो पर्टिकुलर बेकरी है इसका डिस्क्रिप्शन दिया जा रहा है कि उस बेकरी पे जाने के लिए आपको 3 कदम, 3 सीढ़ियाँ चढ़नी पड़ती हैं, फिर आप बेल बजाते हैं और फिर बेकरी का दरवाज़ा खुलता है। Miss Martha was 40। Miss Martha की एज कितनी है? 40 years. Her bank book shows a credit of $2,000। और उनके बैंक में बहुत सारा पैसा है, और कितना पैसा है? $2,000। She possessed 2 false teeth and sympathetic heart. उसके पास 2 नकली दांत हैं, लेकिन उसका दिल बहुत अच्छा है, बहुत सिंपैथेटिक है, लोगों के लिए सिंपैथी है इसके दिल में। Many people have married whose chance to do worse were much inferior to Miss Martha. कई ऐसे लोग, उनकी शादियां हो गई हैं, कई लोगों की शादियां हो गई हैं जिनकी शादी होने के चांसेस इन्फीरियर यानी कि लेस थे, बहुत ज़्यादा इन्फीरियर थे यानी कि लेस थे। ठीक है, मिसेस मार्था के कंपैरिजन में ऐसे लोगों की शादियां भी हो गई हैं जिनकी शादी होने के चांसेस इन्फीरियर थे, और इन्फीरियर का मतलब होता है बहुत ही कम। यानी कि यहाँ पर हमें बताया जा रहा है कि मिसेस मार्था जो है अच्छी लेडीज़ हैं, ठीक ठाक दिखती हैं, उनकी शादी हो सकती थी लेकिन उन्होंने शादी नहीं की है अभी तक। 2 और 3 times a week a customer came in. अब एक डिस्क्रिप्शन दिया जा रहा है कि एक हफ्ते में 2 या 3 बार एक कस्टमर आता है। In whom she began to take an interest, जिस कस्टमर में मिसेस मार्था को कुछ इंटरेस्ट आने लगा है। ठीक है, He was middle aged man. वो जो आदमी आता है वो भी मिडिल एज्ड है, जैसे कि मिस मार्था है, बिल्कुल उसी तरीके का मिडिल एज्ड है। Wearing spectacles and brown beard trimmed to be careful point. और वो जो व्यक्ति है वो चश्मा लगाता है, स्पेक्टिकल्स मतलब होता है चश्मा लगाना, और उसके ब्राउन बियर्ड है, उसके ब्राउन ब्राउन कलर की बियर्ड यानी कि दाढ़ी है, trimmed to the careful point, मतलब कि बहुत प्रॉपरली तरीके से सेट है, ट्रिम्ड है। He spoke English with strong German accent. वो बोलता तो इंग्लिश है, लेकिन जब वो बोलता है तो उसमें एक लहजा आता है जर्मन का, नहीं जैसे कि वो जर्मनी का रहने वाला हो। जैसे कि हमारे यहाँ इंडिया में भी होता है ना, हम इंग्लिश बोलते हैं तो हम थोड़ा नॉर्थ नॉर्दर्न स्टाइल में इंग्लिश बोलते हैं, लेकिन साउथ के लोग जो इंग्लिश बोलते हैं उनका एक्सेंट, उनका बोलने का तरीका कुछ डिफरेंट होता है। उसी तरीके से ये बंदा इंग्लिश बोलता है लेकिन जर्मन एक्सेंट में। तो एक्सेंट का मतलब होता है way of pronouncing the word, आप वर्ड्स को किस तरीके से प्रोनाउंस करते हो। His clothes were worn and darned in places. तो उसका जो व्यक्ति कपड़े पहनता है, जो कपड़े वो पहनता है, his clothes were worn, जो कपड़े उसने वोन किए हुए हैं, पहने हुए हैं, वो डार्न्ड है, यानी कि कई जगह पर स्टिचेस हैं उसमें, कई जगह पर जैसे वो फट गए हों तो सिले गए हैं, ठीक है। In places and wrinkle and baggy in others. और बाकी दूसरी जगहों पर उसके कपड़े जो हैं वो थोड़े से बैगी हैं, थोड़े से जैसे प्रेस अनप्रेस्ड हैं, थोड़े से मतलब बहुत ज़्यादा फ्रेश, बहुत नए, बहुत अच्छे कपड़े वो नहीं पहनता। But he look neat and has and had very good manners. लेकिन वो बहुत साफ़ सुथरा दिखता है और उसके मैनर्स भी बहुत अच्छे हैं। He always brought two loaves of stale breads. वो हमेशा बासी, स्टेल का मतलब होता है बासी, ताज़ा नहीं, फ्रेश नहीं है जो, तो वो बासी ब्रेड खरीदता है और उसके दो लोव्स, दो पैकेट्स खरीदता है। Fresh bread was five cent a loaf. अगर आप फ्रेश ब्रेड खरीदोगे तो वो आपको महंगी मिलेगी, उसके लिए आपको फाइव सेंट पैसे, पाँच रुपये मान लीजिए देने पड़ेंगे। लेकिन stale one were two for five, लेकिन जो स्टेल ब्रेड होती है वो आपको जो है पाँच रुपये में दो मिल जाएगी। Never did he call for anything but stale bread. पर वो जब भी आता है वो कुछ भी और नहीं खरीदता सिवाय बासी ब्रेड के। तो सिर्फ बासी ब्रेड ही वो खरीदने मिसेस मार्था के बेकरी में आता है, राइट, ठीक है। Once Miss Martha saw red and a brown stain on his fingers. अब मिसेस मार्था को उसमें इंटरेस्ट आता है तो उसको ध्यान से देखती है। तो एक बार मिसेस मार्था ने उसके हाथों पर ब्राउन और रेड कलर के कुछ दाग देखे, स्टेन्स यानी कि दाग धब्बे। She was sure then that he was an artist. और उससे इस बात की श्योरिटी हो गई कि ये बंदा जो है ज़रूर कोई आर्टिस्ट है, एंड वेरी पुअर, पर बहुत गरीब है। No doubt he lived in a garret. और इस बात में कोई शक नहीं है कि उसके पास अच्छा घर भी नहीं होगा, वो गैरेट में रहता होगा। गैरेट क्या होता है? गैरेट एक ऐसी जगह होती है जो एक तरीके से छत होता है, मतलब एक छत के ऊपर जो है आप एक टीन डाल के, रूफ डाल के रहते हो, तो एक वेल फर्निश्ड घर नहीं होता गार्नेट, गारेट, सॉरी गैरेट। गैरेट एक जो है अनफर्निश्ड घर होता है।
Where he painted pictures and ate stale bread and thought of good things to eat in Mrs. Ma- Miss Martha's bakery. तो ये जो लेडी है मिस मार्था, ये सोचती हैं कि वहाँ बैठकर वो पेंटिंग करता होगा, सूखी ब्रेड, पुरानी बासी ब्रेड खाता होगा और सोचता होगा कि काश वो अच्छी चीज़ें खा पाए मिस मार्था की बेकरी से। Often, when Miss Martha sat down to her chops and light rolls and jam and tea, she would sigh. और मिस मार्था के पास एक बहुत सिंपैथेटिक हार्ट है, तो जब भी वो चॉप्स यानी कि एक नॉन वेज मीट होता है, तो नॉन वेज जब वो खाती है, लाइट रोल्स खाती है, जैम्स और टीज़ लेती है, तो उसे हमेशा बहुत साय मतलब बहुत दुख महसूस होता है। And wish that the gentle mannered artist might share her tasty meals. और वो सोचती है कि काश ये जो अच्छे मैनर्स वाला ये जो आर्टिस्ट है, काश वो मेरे साथ मेरा खाना शेयर कर पाए। Instead of eating his dry crust in the draughty attic, तो वो सोचती है कि यार जिस तरह से वो अनकंफर्टेबल जगह पे रहता है जहाँ पर प्रॉपर घर भी नहीं है उसके पास, उसमें ठंडी ड्रॉटी मतलब है कि एक ऐसी जगह जहाँ पर आपके कमरे में ठंडी हवा एंटर कर सकती है, सर्दियों में ठंडी हवा एंटर कर सकती है, और आप जो है एक ऐसे जगह पर रहते हो जो एटिक है, मतलब गैरेट कह सकते हो आप, छत पे रहते हो जहाँ ठंडी हवा आती है, वहाँ पर आप सूखा सूखा खाना खाते हो, तो मिस मार्था को बहुत दया आती है। Miss Martha's heart, as you have been told, was a sympathic sympathetic one. और क्योंकि मिस हार्था का मार्था का जो दिल है, जो हार्ट है, वो बहुत सिंपैथेटिक है, जैसा हमको बताया भी गया है, इसलिए उन्हें बहुत दया आती है इस आर्टिस्ट के ऊपर। ठीक है, तो यहाँ पर देखो ये है मिस मार्था और यहाँ पर ये है आर्टिस्ट और ये है इनकी बेकरी जहाँ पर बहुत सारा सामान रखा है। और देखो ध्यान से पीछे एक ड्राइंग बनी हुई है, इस ड्राइंग में एक बिल्डिंग है वाइट कलर की, यहाँ पर कुछ बोट्स हैं, उस बोट्स पे कुछ लेडीज़ हैं जो पानी को भी टच कर रही हैं और ये पूरा पानी वाला शहर है। ठीक है, तो आपको इससे रिलेटेड कुछ बातें बताई जाएंगी, इसलिए मैंने इसका डिस्क्रिप्शन दे दिया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। In order to test her theory as to his occupation, she brought from her room one day a painting that she had bought at a sale and set it against the shelves behind the bread counter. तो एक दिन क्या होता है कि मिसेस मार्था सोचती है कि ये जो बंदा आता है, जो व्यक्ति आता है, उसका ऑक्यूपेशन पेंटिंग है कि नहीं है, इस चीज़ को चेक किया जाए। और उसको चेक करने के लिए वो क्या करती है, अपने कमरे में से, अपने रूम में से एक पेंटिंग निकाल के ले आती है और उस पेंटिंग को जहाँ पर शेल्फ है, जहाँ पर लोग आके कस्टमर खड़े होते हैं, मतलब ये जो जगह है इसी के जस्ट पीछे लगा देती है। ठीक है, अब ये जो पेंटिंग है ये जो है वेनिस की है। It was a Venetian scene. तो वेनेशियन क्यों कह रहे हैं हम? क्योंकि वेनिस एक जगह है, उसी का ये सीन है। अ स्प्लेंडेड मार्बल पलाजियो, तो यहाँ पर एक बहुत स्प्लेंडेड मार्बल पिलाजियो मतलब एक बिल्डिंग खड़ी हुई है, जैसा कि मैंने आपको दिखाया था। So it set on the picture, तो so it set on the picture stood in foreground और रादर फोर वाटर। तो ये पिक्चर में ये जो पेंटिंग है या तो वो पीछे वाली ज़मीन पे है या पीछे वाले पानी पर है, जहाँ कहीं भी है वो पीछे खड़ी हुई है। For the rest for the rest there was gondolas. तो गोंडोलास क्या होता है? गोंडोलास का मतलब होता है एक बोट, जो नैरो सी बोट आपको यहाँ दिख रही है बहुत सारी, इसे कहते हैं गोंडोलास। तो वहाँ पर बाकी जो है बहुत सारे गोंडोलास हैं, ठीक है, राइट, ठीक है। तो इसके बाद with the lady trailing her hand in the water, उसमें एक लेडी है जो अपना हाथ जो है पानी में लहरा रही है, ट्रेल कर रही है। क्लाउड स्काई, वहाँ पर क्लाउड्स हैं, स्काई है और किया रो, किया, किया सोरो है। किया सोरो मतलब क्या होता है? किया सोरो का मतलब होता है एक तरीके का बहुत सारा लाइटिंग और बहुत सारा शेड। तो पेंटिंग में जो लाइटिंग इफेक्ट्स होता है बहुत सारा in plenty. No artist could fail to notice it, कोई भी आर्टिस्ट अगर होगा तो वो उस चीज़ को नोटिस ज़रूर करेगा। Two days after the customer came in, दो दिन के बाद कस्टमर आया। Two loaves of stale bread if you please. अब यहाँ पे इनकी लैंग्वेज थोड़ी अलग है, इसलिए ये प्लीज़ को ब्लीज बोल रहा है। तो ये जनरली कई जगह पर आप देखोगे कि ये पी को बी, पी को जो है बी बोलेगा, ठीक है। तो वो क्या कहता है, two loaf of stale bread, मुझे दो लोफ स्टेल ब्रेड दे दीजिए please. You have here a fine picture madam, तो कहता है कि आपके पास यहाँ पर बहुत अच्छी पिक्चर है ma'am. He said while she was wrapping up the bread, जब तक वो ब्रेड रैप कर रही थी उतने में वही बात कह देता है, ठीक है। Yes says Miss Martha revelling in her own cunnings. तो मिस मार्था को बड़ी खुशी होती है क्योंकि उसी के लिए उसने ये पिक्चर टांगी थी। तो वो जो है येस बोलती है और रिवेलिंग का मतलब है कि बहुत प्राउड और बहुत हैप्पी फील होती है कि मैं मेरे जाल में फंस गया और मेरा कंफर्म हो गया कि ये आर्टिस्ट ही है, यही कंफर्म मुझे करना था। I do so admire art, तो कहती है मुझे आर्ट्स बहुत पसंद है। No it would not do to say artist this early, and painting she substituted, you think it's a good picture. अब देखो, no it would not do to say artist this early, तो यहाँ पर वो जो है आर्टिस्ट है और ये जो है कोई भी आर्टिस्ट होता तो वो इस चीज़ को कॉम्प्लीमेंट ज़रूर करता। ये देखकर उसे कंफर्म हो गया। And the painting she substituted, और उसके बाद वो बोलती है कि पेंटिंग आपको लगता है क्या ये अच्छी पेंटिंग है, तो पूछती है उससे उसका पॉइंट ऑफ व्यू। अब देखो जैसे ही वो उससे पूछती है कि क्या आपको ये पेंटिंग अच्छी लगी, तो वो क्या कहेगा, डर बैलेंस, मतलब वो यहाँ पर कहना चाहता है द पैलेस। ये थोड़ा सा अलग एक्सेंट में बोलता है ना, इसलिए डिफरेंट है। The palace said the customer is not a good drawing, तो वो कहता है जो पीछे पैलेस है ना इसकी वजह से ड्राइंग अच्छी नहीं है। द पर्सपेक्टिव, ये पर्सपेक्टिव है, पर्सपेक्टिव मतलब होता है नज़रिया। The perspective of it's not true, तो ये जो है पर्सपेक्टिव सही नहीं है, मतलब पानी पे कैसे महल खड़ा है, बहुत सारी चीज़ें वो सोच रहा है। गुड मॉर्निंग मैडम, फिर वो बोलता है कि ठीक है गुड मॉर्निंग मैडम, और, और उसके बाद he took his bread bowed and hurried out. वो ब्रेड उठाता है, थोड़ा सा झुक के नमस्ते करता है और चला जाता है। Yes he must be an artist. Miss Martha took the picture back to her room. अब मिस मार्था को यही कंफर्म करना था, अब उसे कंफर्म हो गया है, तो वो कहती है येस ये आर्टिस्ट ही है। मिस मार्था उस पिक्चर को लेती है और अपने रूम में चली जाती है।
How gentle and kindly his eyes shone behind the spectacles. तो मिस मार्था उसके बारे में सोच रही हैं कि उसकी आंखें कितनी जेंटल हैं, कितनी काइंड हैं, जो चश्मे के पीछे से नज़र आती हैं। What a broad brow he had, और उसके आईब्रोज कितने ब्रॉड हैं। He be to be able to जज perspective at a glance and to live on a stale bread. कितना सही, कितना अच्छा बंदा है वो कि वो पर्सपेक्टिव को एक नज़र में पहचान लेता है, नज़रिए को एक नज़र में पहचान लेता है और बेचारा सूखी ब्रेड, बासी ब्रेड खा के रहता है। But genius often has to struggle before it is recognised. इसके बाद मिस मार्था खुद को तसल्ली देने के लिए कहती हैं कि जो जीनियस लोग होते हैं उन्हें ज़िंदगी में स्ट्रगल करना पड़ता है, जब तक वो अपने अपनी पहचान बनाएं उससे पहले उनको स्ट्रगल करना ही पड़ता है। ये मिस मार्था खुद से अपने आप से कहती हैं, ठीक है। हाँ, What a thing it would be for art and perspective the genius were backed by two thousand dollar in the bank. तो फिर वो कहती है अपने आप से बातें करते करते कि क्या ही बात होगी कि अगर एक जीनियस के पास बैंक में टू थाउजेंड डॉलर्स भी हों, a bakery and a sympathetic heart too, but these were daydreams, Miss, Miss Martha. तो अब यहाँ पर वो क्या सोच रही है, वो अपनी शादी के सपने देख रही है उस आदमी के साथ। तो कहती है कितना अच्छा होता ना कि इस पर्सपेक्टिव जीनियस के पास दो हज़ार डॉलर होते बैंक में, एक बेकरी होती इसकी खुद की, और एक अच्छे दिल की औरत भी इसके पास होती, यानी अच्छे दिल की लेडी, यानी कि मिस मार्था अगर इसे शादी कर लेती तो इसके पास ये सब कुछ होता। But these were the daydreams, मगर ये दिन के सपने हैं, पूरे नहीं होने वाले, और मिस मार्था कहीं ना कहीं ये बात जानती है। Often now when he came he would chat for a while across the showcase. अब जब भी वो व्यक्ति आता है तो वो थोड़ी देर चैट करता है, यानी बात करता है शोकेस के सामने से ही। He seemed to carve Miss Martha's cheerful words, और उसे अच्छा भी लगता है, वो मिस, मिस मार्था के चीयरफुल वर्ड्स को एंजॉय करता है। He kept on buying stale bread, अभी तक वो वही बासी ब्रेड खरीद रहा है। Never a cake, never a pie, never one of her delicious Sally Lunns. तो वो कभी केक्स नहीं खरीदता, कभी वो पाई नहीं खरीदता, और ना ही कभी वो कोई अच्छा सा सैली, सैली लर्न्स का तरी, एक है, मतलब एक तरीके से मीठा मीठा स्वीट केक होता है वो, वो भी नहीं खरीदता। She thought he began to look thinner and discouraged. अब मिस मार्था को चिंता हो रही है क्योंकि वो व्यक्ति जो है थोड़ा सा थिनर यानी कि कमज़ोर और डिस्करेज यानी कि डाउन दिख रहा है। Her heart ached to add something good to, to good to eat to her to his meagre purchase. और उसका उसके दिल में बहुत तकलीफ होती है मिस मार्था के। वो वो सोचती है कि काश मैं कुछ ऐड कर पाती, कुछ एक्स्ट्रा कर पाती। इसकी मीगर यानी कि बहुत कम, लेस, बहुत लेस जो परचेज वो करता है उसमें कुछ मैं ऐड कर पाती। But here courage failed to add to the act. मगर यहाँ पर मिस मार्था की हिम्मत टूट जाती है। She did not dare affront him, पर क्योंकि वो अफ्रॉन्ट का मतलब था हर्ट करना, वो इस आदमी को हर्ट नहीं करना चाहती। She knew the pride of artist, वो जानती हैं कि जो आर्टिस्ट होते हैं वो बहुत स्वाभिमानी होते हैं और उनके स्वाभिमान को इस तरीके से ठेस पहुंच जाएगी, इसलिए वो उसको हर्ट नहीं करना चाहती।
Miss Martha took wearing her blue dotted silk vest behind the corner. अब एक दिन क्या होता है कि मिस मार्था क्या करती हैं, एक ब्लू कलर का एक वेस्ट, एक स्पेशल टाइप का कोई ड्रेस होती है सिल्क की, वो पहन लेती है। In the back room she cooked a mysterious compound of quince seed and borax ever so many people use it for the complexion. अब वो कहीं ना कहीं इस आर्टिस्ट से शादी करना चाहती हैं, इसलिए वो अच्छे कपड़े पहन लेती हैं और अपने आप को फेयर, अपने आप को गोरा करने के लिए वो कुछ एक तरीके से आप कह सकते हो कुछ मटेरियल तैयार करती हैं। जैसे लोग फेस पैक बनाते हैं ना, ये क्वेंस और सीड एंड बोरैक्स का इस्तेमाल फेस पैक बनाने के लिए होता है, जिससे आप थोड़े से फेयर हो जाओगे, थोड़े और प्रिटी दिखोगे। तो वो इसका बना लेती हैं और अपनी ड्रेस पहन लेती हैं ब्लू कलर की। One day the customer came in as usual. तो एक दिन कस्टमर हर बार की तरह आता है, laid his nickel on the showcase, और शोकेस पे अपना कुछ सामान रख देता है, and call for his stale loaves, और फिर वही वो बासी ब्रेड माँगता है। While Miss Martha was reaching for them, there was a great tooting, clanging and a fire engine come lumbering past. जब तक मिस मार्था जाती हैं कि चलो इनको ब्रेड दे दे, तब बाहर क्या होता है, टूथिंग। टूथिंग का मतलब होता है एक तरीके से बहुत तेज तेज हॉर्न बजना। क्लैंग, क्लैंगिंग, क्लैंगिंग का मतलब होता है बहुत loud sound and a fire engine. Fire engine का मतलब है कि शायद आग वाग बुझाने वाले कोई आया है। केम लंबरिंग पास्ट, लंबरिंग पास्ट का मतलब होता है कि जो धीरे धीरे चलना और बहुत अजीब सी आवाज़ करना। The customer hurry to the door to look. तो कस्टमर भागता है कि चलो देख के आते हैं कि क्या हो रहा है। तो ऐसा जनरली कोई भी करेगा, भाग के जाएगा। एज एनी वन विल, जैसा कोई भी करेगा वैसे वो भी भाग के जाता है। Suddenly inspired Miss Martha seize the opportunity. बस अब इंस्पिरेशन मिला और मिस मार्था ने इस अपॉर्चुनिटी को ग्रैब कर लिया, सीज कर लिया, नहीं पकड़ लिया। On the bottom shelf behind the corner was a pound of fresh butter. तो जो काउंटर है उसके जस्ट नीचे बहुत सारा फ्रेश बटर रखा हुआ है। The dairy man had left ten minute before. तो डेयरी मैन आया था और दस मिनट पहले ही उसे छोड़ कर गया है। विद अ ब्रेड नाइफ, और साथ में ब्रेड नाइफ भी है। Miss Martha made a deep slash in each of the stale loaf. तो जितना भी बासी ब्रेड का वो लोफ है उसमें वो क्या करती है, एक स्लैश लगाती है, कट लगाती है। Inserted a generous quantity of butter, और उसमें खूब सारा बटर डाल देती है। And press the loaf tight again, और लोफ को इतनी ज़ोर से दबा देती है कि पता ना चले कि इसके अंदर कोई भी बटर लगाया गया है। ठीक है। When the customer turn once more she was trying tying the paper around them. जैसे ही कस्टमर वापस आता है तो तब तक वो क्या कर रही होती है, पेपर बाँध के उसे पैक कर रही होती है। When he had gone after an unusual pleasant chat, Miss Martha smiled to herself, but not without a slight fluttering of the heart. तो जैसे ही वो व्यक्ति चला जाता है उनसे बात करके मिस मार्था अपने आप में स्माइल करती हैं, अपने आप में स्माइल करती हैं without slight fluttering of the heart. लेकिन उनका इस बार जो है हार्ट फिर भी हल्का हल्का सा मतलब फ्लटर हो रहा है, टेंशन भी उनको हो रही है कि क्या मतलब होगा। She had been too bold. क्या वो ज़्यादा बोल्ड हो गए, क्या उसे ऐसा करना नहीं चाहिए?
Would he take an offence, क्या वो इस बात को गलत मानेगा? ऑफेंस मतलब होता है अपराध, क्या वो उसकी इनकी इस हरकत को अपराध मानेगा? बट श्योरली नॉट, पर, पर नहीं, नहीं ऐसा नहीं होगा। There was no language of edibles, खाने पीने की चीज़ों की कोई भाषा नहीं होती। Butter was no emblem of the unmaidenly forwardness. तो वो सोचती हैं कि नहीं नहीं, मैं मतलब अगर मैंने उन्हें बटर लगा के दिया है तो उसमें कोई गलत नहीं किया है मैंने, इस तरीके से मैंने कुछ ऐसा नहीं किया है जो अनएथिकल है, तो उसमें कोई गलत नहीं है। For a long time that day her mind dwelt on the subject. पूरा दिन उस दिन उसके लेडी के दिमाग में ड्वेल्ट का मतलब होता है फोकस, कंटिन्यूस फोकस होता रहा, ध्यान चला गया उनका, इसी बात पे वो सोचती रही। She imagine the scene when she when he should discover little deception. तो वो इस सीन को इमेजिन करने लगी कि क्या होगा जब वो ब्रेड खोलेगा। और जब वो ये सब चीज़ें सोच रही थी, वहाँ पर उस व्यक्ति को डिसेप्शन या धोखा महसूस हो रहा होगा। उसे डिसेप्शन का मतलब होता है धोखा। तो उसे ऐसा तो नहीं लग रहा होगा कि मिस मार्था ने उसको स्टेल ब्रेड नहीं दी, उसको धोखा दिया, क्यों ब्रेड बटर लगाई। ही वुड ले डाउन, अब सोच रही है मिस मार्था कि he would lay down his brush brushes and plate. वो अपने ब्रश और प्लेट जिसमें पेंटिंग के कलर्स बनाए जाते हैं वो रखेगा। There would stand his easel with picture, वहाँ पर एक वुडन स्टैंड होगा जिसमें वो पिक्चर को सेट करता होगा। He was painting with the perspective was beyond the criticism, वो पेंटिंग बना रहा होगा जिसमें criticism नहीं होगा, मतलब किसी को किसी को क्रिटिसाइज करने जैसा कुछ भी नहीं होगा। वो इमेजिन करेगा कि कैसा सीन होगा जब वो व्यक्ति ब्रेड खाएगा। He would prepare for his lunch, फिर वो अपने लंच के लिए तैयार होगा। Of dry bread and water, फिर वो सूखी ब्रेड और वाटर खाएगा। He would slice into a loaf, और जब वो जैसे ही खाएगा उसके अंदर बटर होगा, आह, उसको कितना अच्छा महसूस होगा। Miss Martha blushed, Miss Martha जो है शर्मा गई, ब्लश हो गई, शर्मा गई। Would he think of the hand that placed it there as he ate, would he? फिर वो सोचती है क्या जब वो ब्रेड खाएगा और उसे इतना अच्छा टेस्ट आएगा तो क्या वो उन हाथों के बारे में सोचेगा जिन हाथों ने इस ब्रेड में बटर लगाया है, यानी कि मिस मार्था के हाथों के बारे में। वुड ही, क्या वो सोचेगा? The front door bell jangled viciously. अभी क्या होता है, जब तक वो ये सोच ही रहे हैं कि सामने के दरवाजे की बेल बजती है बहुत तेज़ी से। समबडी केम इन, कोई अंदर आता है, making a great deal of noise, बहुत चिल्लाते हुए, नॉइज करते हुए। Miss Martha hurried to the front, Miss Martha भागती हैं बाहर की तरफ कि क्या हो रहा है। टू मेन वर देयर, वहाँ दो आदमी होते हैं। One was a young man, एक यंग मैन होता है, and a man she had never seen before, वो एक ऐसा आदमी होता है जिसको मिस मार्था ने कभी नहीं देखा। The other was a artist और वॉज हर आर्टिस्ट, और जो दूसरा वाला आदमी होता है वो उसी का आर्टिस्ट होता है। His face was red, तो जो आर्टिस्ट है उसका चेहरा गुस्से में लाल है। His hat was on the back of his head, उसका जो हैट है वो उसके सर के थोड़ा पीछे जा चुका है। His hairs were widely rumpled, rumpled का मतलब होता है बिखरे हुए, उसके जो बाल हैं वो अजीब से बिखरे हुए हैं। He clenched his two fist and shook them ferociously at Miss Martha, at Miss Martha ferociously. तो यहाँ पर क्या होता है कि उसने अपनी मुट्ठियाँ बांधता है और बहुत गुस्से से, बहुत वॉयलेंटली वो मिस मार्था की तरफ आगे बढ़ रहा है। Dunk off, he shouted with extreme loudness. Dunk off का मतलब होता है बेवकूफ़, बेवकूफ़ इंसान। वो बोलकर बहुत तेज़ चिल्लाता है। And then Tausender four और something like it in German, और बोलता है कि तुम चीट हो। टॉसेंडर फोर मतलब होता है चीट, तो बोलता है तुम चीट हो। The young man try to draw him away. दूसरा आदमी जो है उसको पीछे खींच रहा है इस आदमी को कि ज़्यादा गुस्सा ना जाए। I will not go, he said angrily, else I shall told her. तो वो आर्टिस्ट कहता है मैं जाऊंगा नहीं यहाँ से जब तक मैं इसको बता नहीं देता, मैं जाऊंगा नहीं। He made a bass drum of Miss Martha's counter. और वो जो मिस मार्था के काउंटर है उस पर हाथ पीटने लगता है जैसे कि वो कोई ड्रम हो, ठीक है। काउंटर पे इस तरीके से हाथ, हाथ पीटता है जैसे कि ड्रम हो, ठीक है। You have spoiled me, तुमने मुझे बर्बाद कर दिया। ही क्राइड, चिल्लाता है। His blue eyes blazing behind his spectacles, उसके चश्मे के पीछे से उसकी नीली नीली आंखें जैसे जल रही हैं गुस्से में। I will tell you, मैं तुम्हें बताऊंगा। You was one meddling some old cat. तो वो क्या गुस्से में कहता है कि तुम इंटरफेयरिंग ओल्ड कैट हो, बूढ़ी औरत, तुम बहुत इंटरफेयरिंग हो, तुमने ठीक नहीं किया, तुमने मुझे बर्बाद कर दिया। Miss Martha leaned weakly against the shelf. अब मिस मार्था को समझ में नहीं आया, वो बहुत कमज़ोर पड़ गई और अपने शेल्फ की तरफ हल्की सी झुक, झुक गई। एंड लीन मतलब होता है झुक जाना। And laid one hand on her blue dotted silk waist. तो वो जो ब्लू डॉटेड उसने पहना हुआ है कपड़ा, उस पर अपनी कमर पे उसने एक हाथ रखा। The young man took the other by the collar. दूसरा वाला जो आदमी आया था उस आर्टिस्ट के साथ, वो उसको खींच के, कॉलर से खींच के उस आदमी को बाहर ले जा रहा है, ठीक है। देखो यहाँ पर ये गुस्सा आ रहा है, ये मिस मार्था है, ये आदमी इसको खींच के बाहर ले जा रहा है। Come on, he said, you have said enough. He dragged the angry one out of the door to the sidewalk and then came back. वो क्या करता है, तुम बाहर चलो, तुमने बहुत कुछ बोल दिया, अब चलो यहाँ से। ये क्या कि उसे बाहर निकाल लेता है, ड्रैग मतलब खींचते हुए बाहर निकाल लेता है। जब खींचते हुए बाहर निकाल लेता है और उसके बाद वापस अंदर आता है, came back again. Guess you ought to be told ma'am, he said. Guess you ought to be told ma'am, he said, what the row is about. The Blumberger, he is an architectural draftsman, I work in the same office with him. तो आके बताता है कि गेस करिए मैम कि मैं आपको क्या बताने, कहता है कि गेस करिए मैं आपको क्या बताने आया हूँ। ये जो व्यक्ति है एक ब्लम्बर्गर है, he is an architectural draftsman. तो वो जो है आर्किटेक्चरर है, मतलब वो, अ, आर्किटेक्चर मतलब घर वर बनाने वाला व्यक्ति है। I work in the same office with him, मैं इसके साथ इसके ऑफिस में काम करता हूँ। He has been working hard for 3 month drawing a plan for a new city hall. तो सिटी के नए हॉल के लिए ये बहुत दिन से, 3 महीने से ये बहुत ड्राइंग बना रहा है, प्लान कर रहा है। It was a prize competition, क्योंकि इस कॉम्पिटिशन के लिए इसको प्राइज मिलना था। He finished inking the line yesterday. अ, कल ही की बात है कि इसने जो है अपना ऑलमोस्ट इंकिंग का सारा काम कंप्लीट कर लिया था। You know a draftsman always make his drawing in a pencil first. आपको पता है कि एक जो ड्राफ्टमैन होता है वो पेंसिल से ही ड्राइंग बनाता है।
When it's done he rub out the pencil lines. जब वो बना लेता है तो बाद में वो पेंसिल्स की लाइन को मिटा देता है। With a handful of stale bread crumbs. और वो ये मिटाता किस चीज़ से है? सूखी और बासी ब्रेड से। The the that's better than Indian rubber, क्योंकि इंडियन रबर से भी वो बेटर होती है, वो अच्छे से मिटा देती है चीज़ों को, पेंसिल को। Plumberger's been buying the bread here, और वो इसलिए यहाँ से ब्रेड खरीदता था। Well today, well you know ma'am the butter isn't well. Blumberger's plan isn't good for anything now except to cut up into a railroad sandwiches. तो वो बोलता है कि वेल, पर आज आज क्या हुआ मैम, आपने बटर डाल दिया और बटर के वजह से ये कोई ये सारा गड़बड़ हो गया, एक्सप्लॉइट एक्सप्लॉइट हो गया, सब गड़बड़ हो गया। और अब जो है ये जो इसका जो काम है यहाँ पर पूरा का पूरा वेस्ट हो गया है। Miss Martha went into the back room, she took off the blue dotted silk vest. अब मिस मार्था को बहुत बुरा लग रहा है, वो बैक वाले रूम में जाती है, वो अपना ब्लू डॉटेड जिसने पहना हुआ है स्पेशल ड्रेस उसे उतार देती हैं and put on the old brown serge. तो जो पुराना कपड़ा वो पहनती थी वुलन का, ओल्ड ब्राउन कलर का, वही पहन लेती है। She use to wear. Then she poured the quince seed and borax mixture out of the window into the ash can. इसके बाद वो जो गोरे होने के लिए जो उसने लेप लगा बनाया था उसे उठा के बाहर फेंक देती है आग में और उसके बाद शांति से बैठ जाती है। तो यहाँ पर यहाँ पर जो मिस मार्था है ये बहुत हर्ट हो जाती है कि उन्होंने जो किया है वो बहुत गलत कर दिया है। और इस तरीके से हमें हमेशा किसी के हेल्प करने के पहले ये सोचना चाहिए कि एक्चुअल में उसे हेल्प चाहिए कि नहीं चाहिए। तो ये लिखा था O Henry ने और आई होप कि आपको ये स्टोरी बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी। वी असिस्ट यू Kapoor पर जुड़े रहिए हमारे साथ। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए जिससे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल जाए। Thank you so much and God bless you.